जे एनियू में पढ़ता था और इससे जदे फख्र की बाते के मैं जे एनियू में पढ़ता था मुझसे अभी आज ही मेरे फेस्बुक पर किसी नौ ज़वान लड़की ने पूछा के सर के आप जे एनियू में पढ़ते थे तो मैंने का मैं पढ़ता भी था और पढ़ता भी था दोनों चीजों का मुझे फख्र है और उस लड़की ने लिखा जो मुम्मई की है और सर मुझे अफसोस है के मैं जे एनियू की स्टुडेंट नहीं हूँ जो लोग ये कह रहे हैं कि JNU को बंद कर दिया जाए वो वेवकूफ नहीं है वो बहुत समझदार लोग है वो जब ये कहते हैं कि JNU को बंद कर दिया जाए तो वो पढ़ने लिखने की उस कल्चर को बंद करने की मांग कर रहे हैं जिसके तहट कॉम्रेट व्रिंदा कराज जाते जाते एक वाक के कहती हैं कि मेरे पास वक्त होता तो नैशनलिज्म पर जो क्लास यहां होने वाली हैं में उसे अटेंड करती है यह उतन चाहता है आप उन लोगों से इसकी तुलना कीजिए और उन लोगों की तकलीफ समझे जो अबबल तो कुछ जानते नहीं हैं लेकिन समझते यह हैं कि वो सब कुछ जानते हैं जो जानना चाहिए देखिए एक बात कही जाती है अंग्रेजी में कहावते के इग्नोरेंस इस ब्लिस और उसका मैं अपने धंग से उसका हंदी में अगर विस्तार करूं तो अज्ञान जो है बहुत सुख़द होता है और अहंकार से पैदा होने वाला अज्ञान तो अब इतना सुख़द होत दोस्तों बात की जाती है राष्ट्रवाद की किस तरह का राष्ट्रवाद है संवेधानिक मूल्यों पर आधारित राष्ट्रवाद जनता की आमराय पर लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं पर आधारित राष्ट्रवाद बहुलता से भरे इस देश और समाज में सभी की बहुलता का सम्मान करने वाला और उसको समावेश करने वाला राष्ट्रवाद या केवाले खास इलाके के या खास भासा बोलने वालों के या खास मजब को या धरम को मानने वालों की दादागिदी का राष्टरवाद कौन सा राष्टरवाद में चाहिए राष्टरवाद की लोग एने एक तो भई मीडिया के लोग मौजूद हो तो मुझे माफ करें जिंद्गी वर प्रोफेसर रहूं तो इस तरह की बाते करने की यादा तभी तक छूटी नहीं यार मीडिया में आजकल दाखेल होने के लिगे पढ़ने लिखने की सर्थ बिल्कुल अटा दी दिए भारत सरकार की पारिभास्विक शवदावली में सिडिशन कार्थ देश द्रो नहीं होता राज द्रो होता है जद्रो जदा चीज है अब सिडिशन के कानून कैसे हैं कैसे नहीं है उनी के तयथ गांदी जी को बंद किया गया था उनी के तहथ भगत सिंग को फासी पर लटकाया गया था उस सारी बहस में मैं नहीं जाना चाहता आप लोगों के साथ ही सब बात में करने की जरूरत नहीं है मैं फख्र के साथ यह कह सगْता हूँ कि यहां बैटे लड़के लडकी सायद इन चीजों को मुझसे बेतर जानते हूँ मुझे फख्र है इस बात इस पीचर के नाते में ये कहना चाहता हूँ संस्कृत में एक कहवत है कि सरवत्र विजये मिच्छेत पुत्रात शुश्यात परा जाया हूँ इसमें पुत्र में जो जेंडर वाला मामदा उसको एक मिट कली छोड़ दी कहवत का जो आश्व है उसको समझी कि एक विद्वान एक स्कॉलर यह उम्मीद करता है और चाहता है कि वो दुनिया में हर जगे जीते लेकिन उसी के साथ वो ये चाहता है कि अपने पुत्र या पुत्री से और अपने सिस्ट से वो पराजित जो जगे है पढ़े हो किसी अच्चे सनसान में पढ़े होंगे बहुत बढ़ी अंग्रेजी बोलती है तो जाहे रिए किसी मेरी तरह किसी मिंसिल्पल सकूल से तो पढ़कर आई निगे हो मैं तो अभी भी ठीक से अंग्रेजी निस पूल पाता आप देखी रहे हैं तो पता नहीं वो कहां पढ़े हैं लेकिन लेकिन मैं इस JNU में पढ़ा हूँ और इस JNU में मैंने पढ़ाया है हमारे सीने चोड़े हो जाते थे उससे में बता और स्टुडेंट के जब क्लास लेते हुए नाममर सिंग कहते थे कि यार तुम लोग जिस तरह के सवाल पूछते हो तो एक दिन भी बिना तैयारी के तुम्हारे सामने आना खत्रे सखा लेगा और नाममर सिंग होने का क्या मतलब होता है या प्रभाद पटनायक होने का क्या मतलब होता है इसे मीडिया वाले जाने या ना जाने अध्या लड़कियां जाने राश्ट्रवादी जाने या ना जाने जिए नू के लड़कियां जाने हम भी जामते थिए और आपरूवडी जाने हमें फक्र होता था जब कोई लड़का और रख देता था कि हम कहते थे के यार कल बताईंगे प्राबलम यह हुती ही कोई चीज खामखा में हाथ में आजाए तो इसका मोल समझ में नहीं आता हुआ आदमी बौरा आजाता है एक प्राणी विसेस के हाथ में एक अस्त्र विसेस आजाए तो अपनी नाग काट लेता है मैं किसी का नाम नहीं ले रहूंगा है भी आप लोग ना जाने कि होंसे जा रहे हैं यह खुद नहीं समझ में आ रहा है दोस्तों मैं एक बात केवल कहना चाहता हूँ दो एक बात हैं सहला इतनी जाज़त है कांगिंग सहला मतलब चुके बात चलिए तो सबसे पहले एक तो मैं आदर्णी मोदी जी का राजिनाच जी का बसी साफ का धन्यवाब करना चाहता हूँ और उसका बड़ा नीजी का रहा हूँ पिछले कई सालों से मैं स्वेखर गुपता से लगाता रसेमत चला रहा था एक दो बाद टीवी अभी भी भी बहस हुई थी और वैसे भी वो नियो लिबरल किसम के आदमी है मैं अपना पुराना डाइनासा और किसम का बाम पन थी हूँ तो वो हमारी आपस में बनती नहीं थी मैं पहली वार जीवन में उनसे सहमत हूँ अगर आप लोगों ने उनका कल का ट्वीट देखा हूँ कि इतना मज़ेदार खाकी वाला सोले के असरानी के बाद दूसरा नहीं उन्होंने लिखा है कि IPS ने इस टेलेंट को अभी तक का छुपा रखा है सभागे से या दुरभागे से IPS आईएस चुनने की प्रक्रिया से भी कुछ समय तक मेरा संबंदर आ है और मुझे मानना पड़ेगा स्वेगर गुपता से सहमत होना पड़ेगा कैसी प्रतिभा कम से कम मैंने अपने कारिकाल में न देखा है वो सचमुच हमारे जो आदर्णिये हैं वो भूतों न भविश्यती प्रकार के विए कोर्ट के अंदर वकीलों पर हमला हो रहा है सुप्रीम कोर्ट तिल मिला रहा है मैं थोड़ा बहुत नीं चीज़ों को जानता हूँ इसलिए जब सुप्रीम कोर्ट किसी को अपना कमिस्नर बना के बेचता है तो उसका कुछ मतलब होता है ये पांच वकील, छे वकील अपनी प्राइवेट कैपेसिटी में नहीं आये थे एज कमिशनर साफ सुप्रीम कोर्ड वो आते हैं और सारा कुछ हो जाने के बाद उनको भी हैकल किया जाता है उनके खिलाप भी नारे लगते हैं और बसी ये टेली विजन पर खड़े वो के स्वेर सुना रहे हैं ने अधुट लो दोस्तो बात केवल जे एनियों की नहीं है वेना जैसे आपसे कहा कि बात एक खास तरह की एकडमिक कल्चर की है बात एक खास तरह की बढ़ाई लिखाई के ढंकी है बात उस संस्कृती की है जिसमें मेरे सामने बैठा मेरा चात्र मुझसे अस्यामती प्रकट कर सकता है बिना इस खत्रे के को उसका खेश जिसमें मेरा कोई चात्र मेरी कही हुई या लिखी हुई किसी बात के खिलाफ बहुत तीखा रिवीव लिख सकता है बहुत तीखा लेक लिख सकता है और फोन करके सुयम मुझे सूचना दे सकता है कि सर आपकी किताब का रिव्यू मैंने किया है आपने देखाया है और मैं उसके कहता हूँ कि हाँ बत्स देख लिया मैं भी जवाब दूँगा जैनिई उस कल्चर करना और बात के आपाल जैनियू की नहीं है दोस्तों मैं खास करके उन लोगों से निवेधन करना चाहूँ आ जिनको लगता है कि हम स्मुके सब जैनियू वाले हैं और हम तो हंगामा इसलिए कर रहे हैं आप कहते हैं सट डाउन जेन यू हमारा निवेदन ये के लेट एवरी इंडियन उनिवर्स्टी बिकम लाइट जेन यू YouTube पर एक मेरे एक मित्र ने मुझे एक वीडियो भेजा उसमें एक सजन जेन जेन यू की सबसिडी का एकानामिक्स समझा रहे है वो जाहेरे की बड़े भारतिय परंपरा के प्रेमी है वैदिक परंपरा के प्रेमी है उनसे तो मेरा परिचे है नहीं कभी मिले तो मैं उन से केवल एक बात पूछूंगा कि आपको पता है कि स्वामी दयानन सरस्वती मत्रा में जिन गुरू के पास पड़ते थे स्वामी विर्जानन सरस्वती के पास और जिनकी पड़ाली और पद्धती के आधार पर उन्होंने सारी पौरानिक मानिताओं का खंडन किया और यह कहा कि केवल वेद मानने हैं बाकी कुछ भी मानने नहीं है उन विर्जानन सरस्वती की पाट साला को गुजरात के और मारवाल के वो बनिये फाइनांस करते थे जो अपने घर में रोज सुबह साम मूर्ती पूजा करते थे भारत में एकेडमिक कल्चर के सम्मान की संस्कृती असल में यह रही थी कि आप कितने भी विरोधी क्यों ना हूँ लेकिन अगर आप इसकॉलर्ली काम कर रहे हैं अगर आप इंटेलेक्श्टनल एक्टिविटी कर रहे हैं तो आपका सपोर्ट करके मापकर रहाए हैं बलके आप लाखों की नौकरी करने की बजाए करोडों के क्या कहते हैं उसको पैकेज वो लेने की बजाए अगर सोसल साइंस में रिसर्च कर रहे हैं तो आप देश और समाज के ऊपर एसान करते हैं दोस्तों जैसा मैंने आपसे कहा कि बात एकेडमिक कल्चर की है स्विक्षां और अध्यापन की संस्कृति की पूरे देश में जो माहौल बन रहा है मैं पिछले 6-7 साल से सोसल मीडिया पर एक्टिव हूं क्योंकि मुझे लगा कि अपने आपको नौजवानों से जोड़े है ताथा प्रत्यक्ष रूप से आप प्रत्यक्ष नहीं तो वर्च्वल रूप से तो जुड़ा रहा हूं मैं देखता हूं अध्भूत इस्ति थिए मित्रोर ये बहुत चिंता जनग है बहुती चिंता जनग है आप देखेंगे के धीरे-धीरे कोसिस यह कि जारी है कि इं पढ़ातों इसटिंग मिनिस्टे इस ने अपरात किया एडे-डा से मिडियो चल रहा है मीडिया वाले लेकिन देश के लिए अधुड़ा अच्छा हुगा हुता है अ także साब कमीस्रर साब हिंको हिस्ट एक कैमिर का कारवाई चल रही है preço परस्का गोरीफिकेशन वो आदमी आज फिर केमिरा पर तोराया कि मैंने चीज़न फिर सुझत पिर आप tests अची इन टोलेक्शक लक्टार्णेम्नेसड इन टोलेक्शाव का uw exactement इस öld्रीफे नाम से नहीं आता है, डेमोक्रिटिक इंस्टिट्यूशंस का सक्तिया नावस, लोग तंतर को भीड तंतर में और कैसे बदला जाता है, मौप फ्रेंजी, हालत यह है दोस्तो, मेरे बड़े भाई, वालियर में रहते हैं, उन्हें चिंता हुई मेरी, उनके विचार वैसे कोई वामपन थी, यह सब नहीं है, लेकर वह पढ़े लिखे, समझधार हिंदुस्तानी जरूर है, उन्होंने का कि भाई जरा अपना ध्यान रखना आजकल जो हालत है, और जैनूली उन्होंने का, मुझे डर लगता है कि तुम पर कोई सिर्फ हिस्त्री हमला ना कर देगे, तु होगी होगी सुप्रीम कोर्ड में, पटियाला कोर्ड में, इतना हल्ला मचा रहे हैं, यह इस देश के ग्रहमंत्री का बयान है, इस नगर का पुलिस कमिस्नर कहता है कि अटवाजा माई रिस कफल, और उसके बाद आजा आप कनिया कुमार को पेस करते हैं, तो दो पुलिस व यू कैनोट मेंजिन डेमोक्रसी विदाउट इंस्टिटूशनल नॉर्म और रेस्पेक्ट, और मॉप फ्रेंजी एंड डेमोक्रसी आर एक्चुली एंटेटिकल, यह इतने सारे लड़के लड़की हैं, इतने तनाव में हैं, भई आप लोग जीनियू वाले वाक़ी बहत परिसान करने वाले अ, सभको अपने कंडरों लोकुसके बैठना चयाए था, ढर जाना चाहिए था वाई चांसर तके सामने साघ्टांग करते होना चाहिए था, आप यह बैटके, मार गाने गाए जा रहे हैं, दांत निकाले जा, तो क्योंनाचंदन मित्र thing कहें कि बंद क МУЗЫКА मित्रो हम आसे जुकि आपको नाम क्या तो अब नंदा की ट्यूब लेट देर से जली दोस्तों मैं यह कह रहा था कि फासेज मों कोई लिखके नहीं आता है और हमारे मीडिया वाले मित्र जो अभी दो साल पहले तक एक महान नेता विसे इसके लाइव टेली कास्ट दिखाया करते थे उनहीं में देश की उम्मीदे देखते थे मेक इन इंडिया देखते थे ततकालिन प्रधान मंत्री की उम्र से रुपए और डॉलर का संबंध जोड़ते थे वाई दवे आज की ख़बर यह कि डॉलर मेरा ख्याले 59 रुपए के आसपास पहुंच गया है और वो इस तरह किसकी उम्र के पास से भगवान जाने प्रधा रिजर बैंक का गवर्नर यह कहने के लिए बात दिया कि आपके आंक्रे जो है वो फजी है रिजर बैंक के गवर्नर साब जी यह नहीं मैं नहीं पढ़े है आपके आपके समर्थक फॉरेंड पॉलिसी एनिलिस्टी कहने को बात दियें कि आपकी फॉरेंड पॉलिसी लगात साल पहले तक नेपाल अभी दस्वारे साल पहले तक संब्यधानिक रूप से दुनिया का अकेला हिंदू राश्टुगा करता हुआ महाँ भारत के खिलाफ नारे लग रहे हैं धन्य है यह विदेश नीती पर अर्थ नीती पर सामाजिक नीतियों पर आप मंडरेगा को कॉंग्रेस की विफलता का इसमारत बताते थे आज आप ही फरमाते हैं कि मंडरेगा से तो बहुत काम हुआ है इसका बड़ा अच्छा असर पड़ा है आदी आदी इस सारी विफलता को ढखने के लिए हम सब थोड़ा बहुत पड़े लिखें लोग हैं थोड़ा बहुत मैं भी पड़ा लिखा हूं थोड़ा बहुत आप भी पड़े लिखें हैं बल्के आप जयादे में थोड़ा फासिज्म मित्रो ऐसे ही आता है फासिज्म जरूरी नहीं के सेना के जरीए आए फासिज्म जरूरी नहीं के सम्विधान को आप चारे क्रूप से खत्म करके आए फासिज्म के कंपोनेंट जो हैं वो सामने आपके मौझूब विपनर लुकाट, आइकषाण विद्ट, इन कोगग जतरी हो जब कुछी झालिखनाज हैंन वाधनिखनी कि मुएड़ स्वेश्ट थीजिट, विवध्भ डिजिट, ऑट कीीनिज रगगग, एवधने मुएट, ब्यूदिट, विवधने लुकाट और तीजिट, वी-टीजि in this country today don't we have like certain people who who carry camera and gun in their hands I mean we are living in strange situations and we are living in a very dangerous moment and this is why I can understand that I am not a JNU student because that girl is not a realist that I am not a realist but when the country is a democratic rights when the country is in this country is in this country this university is in this country and that is why they want to shut down JNU that is why Mr. Swami is so upset with JNU that is why Mr. Mitra is so upset with JNU who is this Saakshi Maharaj I feel proud as a JNUite that these young boys and girls are not fighting for the autonomy of their university only. They are not fighting for their comrade Kanahiya only. They are fighting for the very democracy in this country. They are fighting for the rationality in this country. They are fighting for real accommodation, real assimilation. And in this sense, real democratic and secular nationalism is discussed. The idea of secular and democratic India is non-negotiable so far as I am concerned. And any threat to that idea is JNUite Matoomi. Commit from where? There, anywhere. Lakin, this is also the myth. And it is a struggle that you are fighting with the autonomy. अ 돼कर दो जहारे एक मेर्याने प्रकॉर बिर्णी मेहारा ताज्यग हुआ वो मेरी बेटी न मेरी बेटी न वहाली मैं असल मैं दिल्ली में थानी कल तक हम लोग ऐसी प्रोटेस्ट करने के आज है जब हमने संस 77 ए 78 में अरताल की थी हम लोग विद्ध्यार्थी थे अरताल क्या की थी हम लोगों का कुछ चल रहा था वाई चासर साब उससे में नाक चौधरी साब थे उन्होंने जे एनियू जो है वो उनिवर्स्टी साइने डाई क्लोजर में कर दिया बंद होगे लिवर्स्टी हम तो ताजा ताजा आये थे हमारा साइट पहले ही सेमेश्टर था या दूसरा रहा होगा जहां डाउन केमपस में आजकल तमाम दफ्तर हैं उससे में जेनियू हुआ करता था हमारे सीनियर्स ने हमारी क्लासेस कंड़क्ट क जिए बंद रहा था लेकिन उस एक महीने में हमारी पढ़ाई बंद नहीं थी उस एक महीने के दोरान सहियोग से अगर आप अन्मती दें तो उस एक महीने के दोरान मैंने तै किया कि मैं आगे चलके रिसर्च कबीर पर करूँगा उस एक महीने के दोरान मैंने कबीर पर एक पेपर लिखा जो इतना बढ़िया था कि मेरे मित्र महुंस रोतरी है क्योंकि अभी भी अंग्रेजी अच्छी नहीं जानता था उन्होंने उसका अंग्रेजी में अनुवाद किया और वो मार्क्सिस मिसलनी में डॉक साब चपा अनिल राजेम वाले पब्लिश एट पेपर इन मार्क्सिस मिसलनी वेचाई रोट विरिंग इस साइनेडाय क्लूजर आप देसी निवर्श क्योंकि हम लोगोंने लाइब्र मुझे फख्रें दोस्तों जे एन्यू का होने पर अध्याबक होने पर और उससे पहले चात्र होने पर मुझे फख्र है कि आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ और इतने सारे नौजवान लड़के लड़कियों के बीच में जो इस्ट्रगल कर रहे हैं तो पढ़ाई के साथ कर रहे हैं नेशनल इन पर लेक्षर सुनते हुए कर रहे हैं, गाना गाते हुए कर रहे हैं, हसते हुए कर रहे हैं, जो ये जानते हैं कि इस्ट्रगल का मतलब मनूस बनके बैठ जाना नहीं है। तेफान देप्रिया सिनेमा में फिल्म देखने जायागा है। विचार धारा विशेस के लोगों को आपने कभी बढ़िया चुटकुले करते देखा है। उनके चुटकुले का मतलब होता है किसी कमजोर वर्गे के व्यक्ति का मजा कुड़ाना, औरत का मजा कुड़ाना, अल्पसंक्यक का मजा कुड़ाना। दूसरे सचमुच ग्यान की साधना से बहुत तकलीफ होती है। ग्यान की बातें भौत की जाती है। ग्यान की साधना और ग्यान के आनंद को ये लोग नहीं जानते। सत्य जित्राई की एक फिल्म है आप में से कुछ लोगों ने देखी होगी, ना देखी हो तो जट से आज रात को जाके देखना टॉरेंट करते। हीरक राजय अर देशें। उसमें वह जो राजा स साव हीरक राजय कहते हैं। जादे पढ़ेगा जादे जानेगा जादे जानेगा तो कम मानेगा इसलिए बंद करणो और इसलिए लिए एक तो देखो प्रीचर होने के नाते पचास मिनिट की क्लास की यादत और उसके बाद आप जैसे शुरूदा जो आज कल हिंदुस्तान भर में कहीं नहीं मिलते हैं मुझे केवल यह कहना है दोस्तों यंग फ्रेंड्स और यंग कामडेड्स कीप इट अप जैन्यू जिन्दापार